हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे, काफ़ी जगह अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई है, उन्हीं के ऊपर बात करने वाले हैं, कहाँ कहाँ पर आई हैं। और एक शॉर्ट वीडियो है, यहाँ पर मैं सिर्फ बताऊँगा आपको कहाँ पर आई हैं और सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप डायरेक्ट जाकर वहाँ पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो आर्मी बेस वर्कशॉप की तरफ से आई है, अप्रेंटिस के लिए है। और यहाँ पर जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है तो आईटीआई पास मांगा गया है और डिप्लोमा मांगा गया है और बीटेक, ठीक है। और इसका जो है कंपनी नेम दिया गया है 508 आर्मी बेस वर्कशॉप इलाहाबाद। तो अगर आप इलाहाबाद के आसपास बिलोंग करते हो और आर्मी बेस में अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हो तो आपके लिए अच्छा मौका है, आप कर सकते हो, ठीक है। और जो इसका कोर्स का ड्यूरेशन होने वाला है वो एक साल का होने वाला है। और यहाँ पर उन्होंने कुछ ट्रेड दिया है जो आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आईटीआई के अंदर, electrician, fitter, welder, machinist, turner और ड्राफ्टमैन फील्ड, ये सब होना चाहिए आपके पास। मोटर मैकेनिक भी है और डिप्लोमा और बीटेक भी आप करके रखे हो तो भी आप अप्रेंटिस कर सकते हो। यहाँ पर उनके ब्रांच जो दिया गया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग दिया गया है और एक्सपीरियंस फ्रेशर है तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। दूसरी वैकेंसी की बात करें तो एचएल की तरफ से आई है, यहाँ भी ट्रेड अप्रेंटिस मांगा गया है और फ्रेशर होना चाहिए और आईटीआई पास स्टूडेंट होने चाहिए आप। अगर आप आईटीआई पास स्टूडेंट हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो। और इसकी जो लास्ट डेट बताई गई है यहाँ पे 25 जनवरी बताई गई है। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड के बारे में एक आपको बात बता दूं, यहाँ पर जो अप्रेंटिस स्टूडेंट्स करते हैं यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बाकी कंपेयर में अगर देखा जाए तो बाकी जैसे रेलवे वगैरह से करते हैं तो वहाँ पर इतना नहीं सिखाया जाता जितना एरोनॉटिक लिमिटेड में कराया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज और प्लस थ्योरी नॉलेज दोनों मिलता है एचएल की तरफ से। तो यहाँ पर अगर आप अप्रेंटिस करते हो तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आपको एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा मिलेगा। तो अगर आप करना चाहते हो एचएल की तरफ से तो बहुत अच्छा मौका है, आप जरूर कीजिएगा अप्रेंटिस यहाँ से। और आसपास अगर कानपुर और यूपी के आसपास है तो जरूर कीजिएगा भैया, आपके पास में नियरेस्ट में है। और इस साल जो पास आउट स्टूडेंट है वो भी अप्लाई कर सकते हो। थर्ड वैकेंसी की बात करें तो ये जो है आपकी आई है आरईएल की तरफ से और ये भी आपकी अप्रेंटिस की वैकेंसी है, टेक्नीशियन अप्रेंटिस। और इसकी जो पोस्ट है ग्यारह पोस्ट दी गई है और जो लास्ट डेट इसकी होने वाली है आपकी सत्ताईस जनवरी, ठीक है। और जो ये कंपनी का नाम है पूरा इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड यानी IREL। और जो ये कंपनी है ये भी गवर्नमेंट के अंडर में आती है, तो ये भी एक पीएसयू है गवर्नमेंट की। और इसे जो बोला जाता है मिनी रतन बोला जाता है। तो ये भी अच्छी कंपनी है, अगर आप करना चाहते हो अप्रेंटिस तो यहाँ भी बहुत अच्छा मौका है, यहाँ से भी कर सकते हो। अभी मैंने जितनी भी वैकेंसी डिस्कस कर रहा हूँ इन सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और ये मैंने शॉर्ट वीडियो इसलिए लिया है कि एक ही वीडियो में सारी वैकेंसी कवर हो जाए। फोर्थ वैकेंसी की बात करें तो ये आपकी आई है Railway Apprentice 2022, जो कि RCF यानी रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला की तरफ से आई है। और यहाँ पे जिन्होंने पोस्ट जो दी गई है अप्रेंटिस की पोस्ट है और 56 पोस्ट होने वाली है। और यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें तो आईटीआई पास स्टूडेंट्स के लिए ही है। और लास्ट डेट की बात करें तो इकतीस जनवरी है। और यहाँ पर एक और बात आपको बता दूँ, जो ये वैकेंसी है और जब आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको 24 घंटे का ही टाइम मिलेगा, उसी के अंदर आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट आपको सेंड नहीं करना ऑफिस में, इनका ऑनलाइन खुलेगा पोर्टल। चौबीस इकतीस जनवरी 2022 को इनका पोर्टल ओपन होगा, उसी टाइम आपको अप्लाई करना होगा। और जो कि पोर्टल जो है ये आपका 24 घंटे के लिए खुलेगा, उसी के अंदर आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। अगर आप रेलवे से अप्रेंटिस करते हो अच्छा खासा आपको बेनिफिट मिलेगा, जो कि आपको पता है जो रेलवे की ग्रुप डी की वैकेंसी आती है उसमें आपको बीस परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप सोच रहे हो रेलवे से अप्रेंटिस करना तो आपके लिए अच्छा खासा मौका है, आप अप्लाई कर सकते हो। और अच्छी खासी पोस्ट भी है, फिफ्टी सिक्स पोस्ट है, कोई कम पोस्ट नहीं होती है, आप अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों यही चार वैकेंसी थी जो कि अभी रिसेंटली में अप्रेंटिस की आई हुई है। इन सभी का जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट जाके अप्लाई कर सकते हो। अगर आप इन पोस्ट के ऊपर डिटेल में वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, या फिर कोई सेपरेट टॉपिक पे चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा जरूर। और हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी जॉब नोटिफिकेशंस के लिए, और अप्रेंटिसशिप से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं पर अप टू डेट मिल जाती है, वो भी जेन्युइन। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।